दोस्तों फुक्रे फुक्रे रिटरंस अपनी कहानी और कैरेक्टर्स की वज़स से बहुत पॉपलर हुई लोगों के बीच इन दो फिल्मों के रिलीज के बाद से ही फैंस इसके अगली पार्ट यानि की फुक्रे 3 का इंतजार कर रहे थे लेकिन अब फाइनली उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी सर्प्राइज सामने आ गया है आगरकार फैंस को अब थोड़ा तसली मिलेगी क्योंकि डारेक्टर मरिकदीब सिंग लांबा ने बताया कि फिल्म की शूटिंग इस साल 2021 के आखरी में शुरू की जाएगी उसे पहले खबर आयदी कि फिल्म की शूटिंग पहले अपरिल में होने वाले थी एक मेडिय रिपोर्ट से बाचित करते वे डारेक्टर ने बताया हम फिल्म की शूटिंग 15 अपरिल से शुरू करने वाले थे लेकिन लॉकडाउन के चलते हमारा प्लैन खराब हो गया था अब हम इस साल के आखरी तक शूटिंग शूरू करेंगे हम चाहते हैं कि सभी चीजे सेटल हो जाए सेट पर जाने से पहले लोगों को मेंटली रेडी होना ज़रूरी है और सुरक्षित महसूस करना भी चाहिए उन्होंने आगे कहा हमें नहीं पता कि अगली मुसीबत क्या है मैं नहीं चाहता कि हम प्रोजेक्ट शूरू करे और बीच में इसे किसी वज़े से रोकना पड़े मैं चाहता हूँ कि जब हम फिल्म शूरू करे शूट शूरू करे तो फिल्म को एक ही बार में खत्म करे मैं फिल्म को बीच में रोकना नहीं चाहता वरुन शर्मा इन्हें कौन नहीं जानता फुकरे टीम का सबसे स्पेक्शल बंदा उन्होंने एक स्पोर्ट बोई से बाचित करते हुए कहा था कि वो जल्दी सरकस फिल्म की शूटिंग खंद करके उसके बाद तुरंद फुकरे तीन पर काम शुरू करेंगे फिल्ल फिल्म के शेडूल पर काम किया जा रहा है मैंने चूचा का किरदार निभा कर अपने सफर की शुरुआत की थी ये मेरा पहला किरदार था और मैं दोबारा इसे निभाने का इंतजार नहीं कर सकता दोस्तों देखा जाए तो चूचा कैरेक्टर बाकी सभी कैरेक्टर से काफी पॉपलर हुआ था सभी ने वरुन शर्मा की एक्टिंग और उनकी को लोगोंने सा रहा था फुकरे 3 कैसी होती ही ये तो आने वाला वक्त बताएगा वेल आपको कैसे लगा था चूचा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राई शेयर करें थैंक यू सो मच देखते रहें बॉल ग्राड स्टूडियोज अरlevail ये येड़िचल चूचा नीचे कमें पर्ड़ू